बिल्कम डियर फेंड्स स्वागत हैब का मेरे यूट्यूप चैनल में और इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ इकोलाजी के बारे में और इकोलाजी में वाई सबसे इंपोर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ जिसमें फ्रेक्वेंटली क पूछे जाते हैं सभी एक्जाम में चाहें नेट सेट गेट कोई सभी एक्जाम हो यदि लाइब साइंसे रिलेटेट है उसमें इकोलोजी है तो उसमें जरूर यह कुछा जाता है इस वीडियो में पूरा डिसकस करेंगे जितना भी कम्यूनिटी एकोलोजी के बारे में जो लिविंग और्गिनिजम्स के बीच में जो बायोटिक कम्यूनिटी के बीच में उनके बीच में क्या होता है रिलेशन होता है और इंटरेक्शन होता है और कैसे एक इस पेसीज दूसरे इस पेसीज के साथ इंटरेक्शन करती है और अपने आपको शर्वाइब या इस क्रि इस दूसरे इस पेसिज को क्या करती है अपने साथ रखती है और साथ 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 इंटरैक्ट करके इस क्या करती है अच्छे तरीके से अपना जीवन बैतीत करती है तो देखते हैं कि इसमें सबसे पहले कोई भी आर्गिनीजम्स के दिए बात की जाए सरवर्थम क्या आते हैं कोई भी जो अर्गिनीजम्स होंगे अर्गिनीजम्स क्या करते हैं अर्गिनीजम्स होंगे अर्गिनीजम्स अपने क्या बनाते हैं पापुलेशन बनाते हैं और पापुलेशन बनाने के बाद क्या करते हैं पापुलेशन बनने के बाद क्या होता है पापुलेशन बनने के ब Community Ecology में, तो Community Ecology के इंतरकत के आप पढ़े जाते हैं, All Living Organisms के Interaction, तो आएए देखते हैं किस प्रकार के Interaction Living Organisms के बीच में होते हैं, और इस वीडियो में मैं Complete Biotic Interaction के बारे में डिसकस करने जा रहा हूं, और इसमें सिस्योर है कि एक कुस्टन जरूर पूछा जाता है, क्योंक इसमें जितने भी प्रकार के Interaction होते हैं, उन सभी को यहां पर इस वीडियो पर हमने Mention कर रखा है, तो आएए देखते हैं कि किस प्रकार के Interaction जीवो में होते हैं, और एक Species दूसरी Species के बीच में किस प्रकार का Favorable Condition बनाती है या Negative Effect डालती है, तो आएए देखते हैं किस फिस्ट स्लाइड में हम लोग देख सकते हैं, कि यहां पर सबसे पहला जो Species First है और Species Two है, इन Species के बीच में क्या किया गया है, यह Species First और यह Species Second है, इनके बीच में क्या होता है, किस प्रकार का Relation होता है, देखते हैं कि मैचुलिजम से है, मैचुलिजम से के अंतरकत क्य होता है, जो बोथ इस प्रसीज, दोने इस प्रसीज क्या होती है, दोनों इस प्रसीज को क्या होता है, प्राफिट होता है, दोनों इस प्रसीज को प्राफिट होने का मतलब यह है, कि कोई भी इस प्रसीज हो, उसमें क्या होता है, उसे कोई किसी भी तरह का नुक्सान नही होता है जैसे इसका क्या है और यह इस प्रुशीज ऐसा भी कि इस प्रुशीज यदि औवलीगेट नहीं रहेगी यदि कहा जाए इसके एक्जामपल में ते जो लाइकेन है लाइकेन जो इलगी और फंगस का जो क्या है एज ग्लोजली रिलेशन है जो दोनों साथ-साथ ही र होता है。 उससे हम किस नाम हैं इसके कुछ एक्जांपल हैं, जैसे लाइकेर, माइगोराईजा, और और ठीक है? तो आधे दूसरा इलेजिशन देखते हैं, क्या अधे रेलेजिशन की क्या है? दूसरा है इस में से प्रोटो प्रोटो कॉर्पूरेशन एक प्रकार का क्या है मेचलीचम सही है मेचलीचमस हम अ मगर क्या है ये फैकल के टाइप का है अब्लीगेट नहीं है मतलब एक दुसरे की पिजना कि हो सकते हैं एक दूसरे की पिना common salism में क्या होता है कि जो पहले species होती है वो दूसरे species के उपर कोई भी effect नहीं डालती है इसका example है जैसे इपिफाइट plants इपिफाइट plants का मतलब ये होता है और एकोलाई इपिफाइट से आप ये समझ सकते हैं और common salism का example ये हो सकता है आपके लिए जैसे कोई एक plants है उस przynaj Pangegy लंडेक्ट कोई दूसरे for क्लांट तो जाता है दोनों शाथ में गूकरते हैं यहां जो बायोटिक commodity के ऊपर या एक plants के उपर दूसरे plants क्या हो जत्रों कर जाते हैं तो इसमें कित "' नहीं होता दोनों साथ साथ जीवनें आपन करते हैं उसको क्या बोला जाता है क्या में देखते हैं कि निगेटिव इंट्रेक्शन में किस प्रकार की कंडिशन सामने आती है तो निगेटिव इंट्रेक्शन में किसी न किसी ऐक स्पीशीग को निल्गेटीव एफक्ट होता है जैसे जैसे कैनावौलिजम कहने कैनावौलिजम में क्या होता है एक कि इस में क्या होने लगता है कुछ ने कुछ नुक्षान होने लगता है इसके बाद है हर्वी बोरी हर्वी बोरी में क्या होता है इसमें भी इस विसीज फस्ट को क्या होता है बेनी फिट होता है और सेकंड इस विसीज को क्या होता है लास होता है अब देखते हैं इसमें क्य क्ञा है कृडिशन में प्थान देखना के नुकसां जैसे में देख सकते हैं की कोई लाइन है और कि पीछे पड़ा हुआ तो यदि डियर को कैश कर लेता है यदि पकड़ पाता है तो उसमें क्या होगा लाइन को तो वेनिफिट होगा मगर डियर का क्या हो जाएगा उसका लॉस हो जाएगा अंगला देखते हैं क्या है Immens quietly aura Amens River में क्या है Emens Χ alleine में देखते हैं यह EMA Amensologian में क्या होता है कि पहली इस विसीज जो होती है वह क्या हो जाती है gjुष आती है NUSドder हो जाती है और सेकंड इस किया को भी क्या होता है दिक्जान होता है और इनका जो relationship करि जीरॉ और रिवैंटिव अंगला देखते हैं किस प्रकार का है, नेयृत्रलेशम में क्या होता है, जो सबसे मोस्他们 देखलेटे हैं यह competition आपको बता दें कि competition एक ऐसी process है और competition एक ऐसा indirect process होता है जो हर किसी all biotic community में पाए जाने वाले जितने भी living organism है उन सभी में competition होता है चाहे direct हो या indirect चाहे खाने के लिए हो चाहे रहने के लिए हो किसी भी परकार का interaction हो मगर उस में competition में यह जरूर होता है कि हर लिबिंग और्गिनिजम में क्या होता है कंप्टीशन देखने को मिल सकता है अब कंप्टीशन कितने प्रकार का हो सकता है कंप्टीशन दो प्रकार का हो सकता है इसमें बताया गया है कंप्टीशन दो प्रकार का होता है पहला इंटर स्पैस्पिक कंप्टीशन दूसरा इंटर इस्पेस्फिक कमप्टीशन होता है लेकिन इसे ज़ादा नुकसान दायक है और जो जादा कमप्टीशन देखने को मिलता है उन्होंने दो प्रकार के बैक्टिरियल स्पेस्फिक को साथ में रखा और उन्हें ग्रोथ करवाने पर यह देखा गया था की दो species थी bacteria की एक क्या नाम था एक एक काड़ियटम था और एक औरेलिया इस पसीज थी तो उसमें क्या क्या देखा गया था जो एक species होती है दूसरी species को क्या कर देती है कि उनको अलग अलग group करवाएं तो दोनों species अच्छे तरीके से grow करती है मगर दोनों species को साथ में गुरू करवाने से वह क्या हो जाता है कि एक species दूसरी species पिक्ता जाती है negative effect डालती है और कुछ समय बाद उस species के किसांग क्या होने लगती है दीरे-दीरे decrease होने लगती है और एक species क्या होने लगती है उसका graph बढ़ने लगता है तो यह कहा जा सकता है कि two species can not coexist मतलब दो species कभी भी साथ में नहीं रह सकती किसी एक species का क्या होगा elimination होना जरूरी है तो thank you friends मिलते है नेक्स्ट वीडियो में और इसी से सम्मन्धित मैं कई सारे वीडियो और आपके यह बता दें कि इस topic से स्योर है कि एक question जरूर बूचा जाएगा तो यदि आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर ले लाइक कर ले और अपने नीडियो फेंडियो के साथ share कर ले यह अपी सेट से सम्मन्धित जितनी भी information है मैं सब इस वीडियो में अप्लोड करता रहता हूं तो जो भी information है और साथ में एमपी सेट से सम्मन्धित जितनी भी subject से सम्मन्धित जो भी content होगा और smart study से चलती जो important topic होगे जहां से frequently question पूछे जाते हैं उस topics मैं ले के आऊंगा और कम से कम समय में ज्यादे से ज्यादा जानकारी देने की कोशिश करूँगा और यह भी कोशिश करूँगा कि आपके doubt solve हो और आप मुझे comment कर सकते हैं मुझे recommend कर सकते हैं कि मैं किस topic पर video ले कि आऊंग और उसको अच्छे तरीके से explain करूँ तो thank you friends मिलते हैं एक नई information के साथ एक नई वीडियो के साथ तो अपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो subscribe कर ले लाइक कर ले और अपने नीडियो फ्रेंड के साथ share कर ले मिलते हैं friends thank you